हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड वेलकम टू समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और साथ ही साथ आपकी स्टडी भी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी के माध्यम से जो बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पदों पर भर्ती आई थी और 14 अगस्त को एक लेटर जारी किया जाता है लगभग 10 महीने फॉर्म भरे होने जाने के बाद कि आपका एग्ज़ाम अब ऑफलाइन ना होकर के ऑनलाइन होगा। चूँकि सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से भी अमेंड कर दिया गया था कि बिहार की जो भी आयोग है वो स्वतंत्र है, अगर वो चाहे तो अपनी सुविधा के अनुसार या तो ऑनलाइन एग्ज़ाम ले या ऑफलाइन एग्ज़ाम ले, और कोशिश ये रहेगी कि जो सेंटर है वो राजधानी के आसपास के क्षेत्रों में रहे। तो अब यहाँ पे क्या है कि बिहार एसएससी के द्वारा जो बेल्ट्रॉन है उसको जिम्मा दिया गया है कि आप एजेंसी का चयन कीजिए और एग्ज़ाम कंडक्ट कराइए। लेकिन उससे पहले क्या फुल प्रूफ तैयारी है बिहार में कि आपका एग्ज़ाम सही तरीके से हो सके, फेयर तरीके से हो सके। और इसके पहले देखेंगे तो एक बहुत बड़ा स्ट्रिंग ऑपरेशन किया गया बिहार में, जो इंटर लेवल परीक्षा उससे पहले एक न्यूज़ एजेंसी के द्वारा, और इससे पता चलता है कि जो 25 लाख अभ्यर्थी हैं उनका परीक्षा जो है वो भगवान भरोसे ही सही सलामत हो सकता है। पूरे स्ट्रिंग ऑपरेशन को यहाँ पे समझिए और क्या बदलाव होना चाहिए इसमें, कौन-कौन से लेवल पर सुधार होना चाहिए उस पर भी हम लोग बात करें। क्योंकि देखिए 10 महीने बाद एग्ज़ाम हो रहा है, 12 महीने बाद एग्ज़ाम होगा, लेकिन एग्ज़ाम केवल हो जाने से कोई मतलब नहीं है। अगर एग्ज़ाम फेयर तरीके से नहीं होता है तो फिर वो एग्ज़ाम भले ही आपका जल्दी क्यों ना हो जाए, लेकिन मेधावी छात्रों के लिए उसमें कोई भविष्य नहीं दिखाई दे रहा है। भले एग्ज़ाम लेट हो लेकिन सही तरीके से होना चाहिए। अब देखिए बिहार में क्या होता है कि जो एग्ज़ाम सेंटर है बड़े लेवल पे जो ऑनलाइन में है, कई शिक्षा माफिया हैं जिनके सेंटर है। और ये देखेंगे तो अमीन का जब एग्ज़ाम हुआ था 2023 का ही ये न्यूज़ है। और ये न्यूज़ इसलिए भी ज़रूरी है समझना क्योंकि एग्ज़ाम में कौन-कौन से बदलाव किए जाने चाहिए, किस एजेंसी के माध्यम से एग्ज़ाम होना चाहिए। और ये भी आप लोग यहाँ पे सबसे पहले जानिए कि कौन-कौन से एग्ज़ाम में ऐसे बड़े लेवल पे धांधली किए जा चुके हैं। देखिए नौकरी का सौदा एक बार में 10 करोड़ रुपए का होता है खेल। टेक्निकल एजेंसी का हेड देता है क्लियरेंस। अब देखिए क्लियरेंस किस चीज़ का देता है तो सिस्टम को पूरी तरीके से रिमोट कंट्रोल पे ले लिया जाता है। यानी कि आप बैठे हैं, जो सेटिंग वाले छात्र हैं वो एग्ज़ाम हॉल में बैठे तो रहेंगे लेकिन उनका क्वेश्चन कहीं और से सॉल्व होगा, और आप मेधावी छात्र हैं तो आप अपने लेवल के अनुसार क्वेश्चन सॉल्व करके आएंगे, लेकिन बाद में वही पता चलता है कि आपका रिजल्ट नहीं हुआ जबकि सेटिंग वाले का रिजल्ट हो जाता है। देखिए यहाँ पे दो-दो लाख में बिकते हैं पटना के 20 ऑनलाइन परीक्षा केंद्र। सर्वर में चोर कनेक्शन डाल सेट कंप्यूटरों से जोड़ते हैं, दूर बैठे पेपर सॉल्व। अब देखिए यहाँ पे जो दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर है इनके द्वारा स्ट्रिंग ऑपरेशन किया गया और स्ट्रिंग ऑपरेशन में जो उनकी बातचीत है वो सामने आई है यहाँ पे। उससे पहले यहाँ पे देखिएगा जो पूरे खेल है उसको समझिएगा।
देखिए, बिहार झारखंड के शहरों में सबसे अधिक सत्तर ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर पटना में है और इनमें से बीस सेंटर ऐसे हैं जिसमें परीक्षा माफियाओं ने पैसा लगाया है। परीक्षा की तिथि घोषित होते ही माफिया सक्रिय हो जाते हैं। अब इसलिए मैं इसलिए ये न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ कि जब भी परीक्षा का डेट आता है तो ये लोग सक्रिय हो जाते हैं अपना सेंटर को अलॉटमेंट करवाने के लिए। आ, देखेंगे और ऑनलाइन परीक्षा में बड़ा खेल करते हैं। परीक्षा कराने वाली एजेंसी के स्टेट हेड यानी कि जो स्टेट हेड होते हैं जैसे अमित और मुजफ्फरपुर के जो एक परीक्षा केंद्र के मालिक है सुधीर के बीच हुई बातचीत इनकी पुष्टि करती है। यानी कि जो स्टेट हेड है अमित कुमार और मुजफ्फरपुर के परीक्षा सेंटर के जो मालिक हैं उन दोनों के बीच में पैसे के लेन देन की बात हुई है, सेटिंग को लेकर के बात हुई है, जो स्टिंग ऑपरेशन में खुलासा हुआ है, जो कुछ चौंकाने वाली बात है। और देखिए, परीक्षा का संचालन कराने वाली एजेंसी उसी केंद्र पर परीक्षा कराती है जो पैसे देते हैं। इसमें परीक्षा माफिया, परीक्षा का संचालन कराने वाली एजेंसी का स्टेट हेड और ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर के मालिक मिले होते हैं। बातचीत का सारांश यह है कि स्टेट हेड कम से कम दो लाख लेकर ऑनलाइन सेंटर बुक करता है, यानी कि जो स्टेट हेड होता है उसको जिम्मा रहती है कि कौन कौन सेंटर बुक करना है, तो वो क्या करता है कि प्रत्येक सेंटर के लिए दो लाख रुपए लेता है। और इसके बाद परीक्षा सेंटर का मालिक और परीक्षा माफिया वैसे अभ्यर्थियों को लाभ पहुंचाते हैं जो तयशुदा रकम चुकाते हैं। परीक्षा माफिया अधिकांश प्रतियोगी परीक्षाओं में दस करोड़ का खेल करता है। दानापुर एसएसपी अभिनव धीमान ने कहा कि दानापुर और खगौल केस में ऑनलाइन सेंटर में फर्जीवाड़े की बात आई है, इनसे जुड़ी माफिया नेटवर्क का खंगाला जा रहा है। और देखेंगे कि अब इसीलिए ये न्यूज़ ज़रूरी है क्योंकि ये 2023 में न्यूज़ आ चुका था, स्ट्रिंग ऑपरेशन हो चुका था, बावजूद उसके देखेंगे तो अभी जो सक्षमता परीक्षा चल रही थी उसमें भी सेंटर हैक करने की पूरी तैयारी कर ली गई थी, लेकिन ऐन मौके पे पटना एसएसपी, डीएम और डीआईजी को पता चल जाता है और वहाँ पे सभी सेंटर को सील कर दिया जाता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये जो बीस सेंटर है इसको ब्लैक लिस्ट क्यों नहीं किया जा रहा है। देखिए, खेल समझिए, पैसे देने वाले अभ्यर्थियों के लिए अलग कनेक्शन से जुड़े एक लाख रुपए के खास कंप्यूटर, इनके पेपर रिमोट पर लेकर सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक परीक्षा केंद्र जहाँ पर सर्वर रूम या फिर नेटवर्क स्विच होता है, वहाँ से बाहर सैकड़ों तार आते हैं और इन्हीं तारों के बीच से सेटिंग वाले कनेक्शन का तार भी घुसा देते हैं। यानी कि जो यहाँ से तार आते हैं उसी में जो सेटिंग वाला कंप्यूटर दूसरे रूम में होता है वहाँ से तार एंट्री कर दिया जाता है और किसी को पता भी नहीं चलता है। या एक्सटर्नल तार परीक्षा केंद्र के नेटवर्क स्विच में लगते ही सर्वर को बाईपास कर देता है और जिस कंप्यूटर पर सेटिंग वाले अभ्यर्थी बैठते हैं वहाँ कस्टमाइज सीपीयू कीमत एक लाख रुपए। अब देखिए, कस्टमाइज सीपीयू लगाया जाता है और उसमें इंटरनेट कनेक्शन उपलब्ध करा दिया जाता है और यहाँ से सारा डेटा चला जाता है दूसरे सर्वर में।
अब तीसरे नंबर पॉइंट में समझिएगा, अब ऐसे सिस्टम पर नहीं उन्हीं अभ्यर्थियों को बिठाया जाता है जिनसे पैसे वसूले गए हैं। कई बार सीटिंग अरेंजमेंट गड़बड़ हो जाती है, ऐसी स्थिति में माफिया बफर सिस्टम का इस्तेमाल करता है। अब चौथा नंबर जो पॉइंट है इसको देखिएगा तो हर केंद्र में कुल क्षमता का दस परसेंट बफर एक्स्ट्रा सीट होती है। यानी कि जैसे किसी एग्ज़ाम में साठ सौ अभ्यर्थियों के एग्ज़ाम होना है तो वहाँ पे एक सौ दस सेंटर रहे, सीट रहेंगी और दस यहाँ पे बफर यानी एक्स्ट्रा रहता है। तो जब सीट का अरेंजमेंट गड़बड़ हो जाता है तो जो सेटिंग वाले छात्र हैं इनको इन दस एक्स्ट्रा सीटों में से किसी एक सीट पर बैठा दिया जाता है और कस्टमाइज सीपीयू वहाँ पे लगा दिया जाता है और बोला जाता है कि ये सिस्टम काम नहीं कर रहा है। और फिर दूर बैठ कर के जो सॉल्वर गैंग होता है वो क्वेश्चन को सॉल्व करता है। अब देखिए इनके बीच जो बातचीत हुई है भास्कर स्ट्रिंग में, उसको समझिए। यहाँ पे देखिए केंद्र के मालिक लेन देन साफ हो, हेड अमीन की परीक्षा में चार सेंटर के एक लाख ही दिए, आगे सेंटर नहीं दूंगा, यानी कि यहाँ पे पैसे की डिमांड की जा रही है। स्टेट हेड का देखिए बात, वो पैसे के मामले में ठीक नहीं है। तो केंद्र के मालिक क्या बोलता है, देखिए लेन देन साफ रखना चाहिए। फिर स्टेट हेड का बात आता है कि डीआरडीओ का एग्ज़ाम मेरे पास आ गया तो एक भी सेंटर नहीं देंगे। और क्यों नहीं देंगे, क्योंकि इनको पैसा कम मिला है। फिर केंद्र मालिक का देखिए, हाँ, फिर स्टेट हेड जो है वो बोलता है कि अमीन की परीक्षा में उसके कहने पर चार सेंटर बुक कर दिए थे, दिया मात्र एक लाख। तो केंद्र मालिक फिर कहता है अच्छा वो, तो फिर स्टेट हेड कहता है कि भूषण सही आदमी नहीं है। अब देखिए भूषण का नाम एक बार आ गया ना, ये सबसे बड़ा जलसाज है बिहार में ऑनलाइन एग्जामिनेशन में। उसके काम साथ काम करना ठीक नहीं है, वो पैसे नहीं काटता, उसके साथ काम करना ठीक है, वो पैसे नहीं करता है। यानी कि जो स्टेट हेड है वो बोलता है कि भूषण सही आदमी है, पूरा का पूरा पैसा हम लोग को देता है जितना बात होता है। फिर स्टेट हेड बोलता है कॉम्फेड वाला ही देख लीजिए क्या मिला, जीरो बट्टा सन्नाटा। फिर स्टेट हेड का बात आता है कि अब ऐसे नहीं चलेगा, मेल गया तभी पैसा पहुंचा दो, नहीं तो सेंटर अलॉटमेंट नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर दिया है कि जलसाज बोले भूषण है पटना का बड़ा खिलाड़ी, जो भूषण नाम आ रहा है बार बार, इसमें देखेंगे भूषण के साथ अमित है, अश्विनी है, सौरभ, हीरा, आ, सब फर्जीवाड़ा कर रहे हैं। हीरा सरकार एक नाम का है, तीन चार अन्य बड़े परीक्षा माफिया हैं। फरारी की चर्चा के बाद से अतुल वत्स शांत है। तो देखिए बहुत बड़ा खेल होता है बिहार में, पिछला बार भी हुआ था तेईस में, जो कि स्ट्रिंग ऑपरेशन में खुलासा हुआ कि यहाँ पे करोड़ों रुपए का खेल होता है। बावजूद उसके अभी देखेंगे तो तेईस अगस्त से सक्षमता परीक्षा था, उसमें भी सेंटर को हैक करने की पूरी कोशिश कर ली गई थी, लेकिन ऐन मौके पर जब इन्फॉर्मेशन मिल गई प्रशासन को तो वहाँ पे उसको रोकथाम की गई और सेंटर को घेराबंदी की गई। तो सवाल आता है क्या बिहार एसएससी में फुल प्रूफ एग्जाम हो पाएगा?
और अगर टीसीएस को एग्ज़ाम नहीं दिया जाता है तो फिर बिल्कुल आप ये तय मान लीजिए कि एग्ज़ाम में सेटिंग होगा। इसीलिए इस वीडियो को आप लोग जितना हो सके अलग अलग ग्रुप में शेयर कीजिए, क्योंकि ये न्यूज़ पहुंचना चाहिए और बिहार एसएससी खास करके ध्यान दे इस पर। पहले तो उनको खुद अपने से एजेंसी का चयन करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने बेल्ट्रॉन को दे दिया। तो बेल्ट्रॉन को दिया, लेकिन सही एजेंसी के माध्यम से एग्ज़ाम होना चाहिए और सभी सेंटर फुल प्रूफ होना चाहिए। ऐसे किसी भी सेंटर में एग्ज़ाम नहीं देना चाहिए जिसमें ये सेटिंग होती है। जो भी यहाँ पे सेंटर हैं पटना में, उनको ब्लैकलिस्ट करना चाहिए। इसके अलावा और भी इसमें पता करना चाहिए कि कौन-कौन से जो सेंटर है ऐसे फर्जीवाड़े में शामिल है, उनको भी ब्लैकलिस्ट करना चाहिए। भले एग्ज़ाम आपके ज़्यादा शिफ्टों में हो जाए, लेकिन जो सही सेंटर है वहीं पे एग्ज़ाम देना चाहिए, क्योंकि जो मेधावी छात्र हैं अगर सही सेंटर में एग्ज़ाम नहीं होता है तो फिर उनका समझ लीजिए कि भगवान भरोसे ही एग्ज़ाम में सफलता मिल सकती है। बाकी इस, इस पे आपका क्या सोचना है कमेंट करके ज़रूर बताएं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे नए अपडेट में। धन्यवाद।